जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज हम आपको insect pest of guava crop, अमरूद में लगने वाले जो हानिकारक कीट हैं उनके बारे में बताएंगे कि ये किस तरह हानि पहुंचाते हैं और इनका हम कैसे प्रबंध यानी मैनेजमेंट करेंगे। तो ये जो लेक्चर है हमारा ये सभी के लिए इम्पोर्टेंट है। फार्मर हो, स्टूडेंट हो, स्टूडेंट से सभी ये पूछे जाते हैं कि इसमें कौन से कीट लगते हैं, साइंटिफिक नेम, फैमिली, सिम्टम, ये सब पूछा जाता है। ठीक है, तो इसमें जो भी हानिकारक कीट लगते हैं हम उनको बारी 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 एक एक करके आपको बता रहे हैं। तो सबसे पहला इंसेक्ट कौन सा है? फर्स्ट इंसेक्ट जो है वो है फ्रूट फ्लाई, और ये मेजर इंसेक्ट है गोवा का। इससे सबसे ज़्यादा हानि अमरूद को होती है। देखिए, जैसा कि आप जानते हैं कि आप जो मौसम है ये, ये किसका चल रहा है? ये अमरूद का ही मौसम चल रहा है। किसका है? अमरूद का। तो आप देखना कि जैसे जैसे क्या होता है कि बरसात में भी और इस समय कूल ठंडी के मौसम में भी अमरूद में क्या होता है कि कीड़े पड़ जाते हैं। अमरूद के फल में क्या हो जाता है? कीड़े पड़ जाते हैं। तो बरसात के मौसम में ज़्यादा कीड़े पड़ते हैं। क्यों कीड़े पड़ते हैं? क्योंकि उस समय फल मक्खी का प्रकोप ज़्यादा होता है। इस टाइम पर फल मक्खी का प्रकोप कम होता है, लेकिन होता है। जब एक टाइम हो जाता है तो उसके बाद में क्या होता है कि फल मक्खी अपना प्रकोप बढ़ा देती है। तो इसमें होता क्या है कि ये देखिए आप, फल मक्खी बनी हुई है, फ्रूट फ्लाई इस तरह हनी बी की तरह दिखाई देती है। ठीक है, और ये इसका ओविपोजिटर है। यहां पर ऐसे करके क्या करेगी, ये फ्रूट के अंदर इंजेक्ट करा दी। और जो कैसे फ्रूट होंगे वो, वो राइप फ्रूट होंगे, पके हुए फल होंगे। ठीक है, तो आप इस तरीके से इसकी पहचान कर सकते हैं। अभी देखो मैं इसके डैमेज सिम्टम भी बता रहा हूं। पहले तो इसका साइंटिफिक नेम आप जान लीजिए। इसका साइंटिफिक नेम क्या है? बैक्टोसिरा डॉर्सेलिस, ये इसका साइंटिफिक नेम है और बहुत बार पूछा गया। बैक्ट्रोसेरा डॉर्सेलिस टिफ्रीडिटी फैमिली और डिप्टेरा ऑर्डर है। ऑर्डर इसका क्या है ये ध्यान रखना, डिप्टेरा ऑर्डर है। देखो डिप्टेरा ऑर्डर में मॉस्किटो और हाउस फ्लाई, फ्रूट फ्लाई ये सभी आते हैं। ठीक ना, गाल मिज भी आता है इसमें, तो गाल फ्लाई भी आता है। और हानिकारक जो स्टेज है इसकी क्या हो जाएगी? मैगट। ठीक ना, डैमेजिंग स्टेज क्या हो जाएगी इसकी? मैगट हो जाएगी। देखो जो हानिकारक स्टेज होती है, जैसे क्या है कि इसमें कंप्लीट लाइफ साइकिल पाई जाती है। डिप्टेरा ऑर्डर में कैसी लाइफ साइकिल पाई जाती है बेटा? कंप्लीट लाइफ साइकिल पाई जाती है। ठीक ना, देखते रहिए कैसे।
ये क्या है? ये एग हो गए, ठीक। एग से क्या निकलेगा? लार्वा निकलेगा, ठीक। ये क्या है? लार्वा है आपके। लार्वा से क्या बनेगा फिर? फिर बनेगा प्यूपा बनता है। क्या बनता है? प्यूपा बनता है। अब प्यूपा से फिर बन जाता है एडल्ट। क्या बनता है ये? एडल्ट बन जाएगा, ठीक ना, एडल्ट बन जाएगा। अब आपको ध्यान देना है ये कि कितनी स्टेज हो गई, एक लार्वा दो, प्यूपा तीन, एडल्ट चार। तो चार स्टेज में कंप्लीट लाइफ साइकिल पूरी होती। और इसी में आपको ध्यान रखना कि जो इसका लार्वा होता है उसी को मैगट बोलते हैं। क्या बोलते हैं? ये मैगट बोल देते हैं। जो डिप्टेरा ऑर्डर का लार्वा होता है उसको क्या बोलते हैं हम? मैगट बोल देते हैं। जैसे कोलियोप्टेरा को ग्रब बोल देते हैं और लेपिडोप्टेरा को हम कैटरपिलर बोल देते हैं, ठीक ना। ऐसे क्या है डैमेज सिम्टम, ये इंपॉर्टेंट है कि आप कैसे पहचानेंगे कि डैमेज सिम्टम इसमें क-, अ-, कैसे अटैक किया है, कहां पर क्षति पहुंचाता है, ठीक ना। तो ये देखो, maggot feed on pulp which in turn becomes discoloured brown to rotten patches appearance on the attacked fruit. क्या होगा कि जहां पर ये अटैक करेगा, जो फल मक्खी है वो राइप फ्रूट पे करती है, जो पका हुआ फल है ज्यादातर उसी पे करती है, और हेल्दी फ्रूट जो होता है, जो उसका कलर होता है वो किसमें चेंज हो जाता है, ब्राउन, और वहां पर सड़न पैदा हो जाती है। एंड प्रोड्यूस फाउल स्मेल, क्या हो जाएगा उसमें, सड़न पैदा हो जाएगी, जिसके कारण क्या होगा, दुर्गंध आएगी। अब जैसे ये फ्रूट है, यहां पर क्या किया इसने, फ्रूट फ्लाई ने अपने अंडे दे दिए अंदर। अंडे देने के बाद में अंडे से क्या निकलेंगे, मैगट निकलेंगे, लार्वा निकलेंगे उसके, और वो अंदर का जो पल्प है, जो गूदा है, उसको खाएंगे और वहीं पर क्या है, अपना स्क्रीटा छोड़ देंगे। तो ऐसे क्या होता है कि वहां पर सड़न पैदा हो जाती है, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखेंगे। अगला क्या है, the damage fruit evenly fall, क्या है, fall down and also make fruit unfit for consumption. आप देखिए कि जो भी फ्रूट है, जिसमें भी देखा होगा कि जो फ्रूट में कीड़े लग गए होते हैं, जहां पर ब्राउन ब्राउन सा यहां पर कर देता है, तो वो जो सड़े फ्रूट होते हैं वो जल्दी गिर जाते हैं जमीन पर, और जब गिर जाते हैं तो उनको हम खा नहीं सकते क्योंकि उनमें से अजीब सी दुर्गंध आती है, अजीब सा टेस्ट हो जाता है और उनको ना ही हम बेच सकते हैं। तो इसलिए फार्मर को इससे बहुत ज़्यादा हानियां होती हैं, ठीक है। फ्रूट फ्लाई से लगभग लगभग सत्तर परसेंट की ऑर्चर्ड में आपके बगीचे में हानि हो जाएगी। देखिए, क्षतिग्रस्त फल अंततः नीचे गिर जाते हैं। कहाँ गिर जाते हैं? नीचे गिर जाते हैं और फल को उपभोग के लिए अनुपयुक्त भी बना देता है, मतलब आप उपभोग नहीं कर सकते हैं। मैनेजमेंट जब जान चुके हैं तो इसमें क्या, जब जान जाएँगे कि फ्रूट फ्लाई लगी हुई है तब क्या इसका मैनेजमेंट प्रबंध करेंगे। ऐसा तो है ना कि हम लोग छोड़ देंगे, है ना, हम लोग क्या करेंगे, इसका प्रबंध करेंगे, इसको कंट्रोल में करेंगे। Collect and destroy fallen fruit infected fruit. क्या होगा कि जो भी फ्रूट हैं आपके जो इन्फेक्ट हैं किससे, फ्रूट फ्लाई से, उनको क्या करेंगे, फल मक्खी से जो नीचे गिरे हुए हैं या ऊपर लगे हुए जो फ्रूट हैं उनको हम एक जगह इकट्ठा करके नीचे जमीन में गाड़ देंगे, ठीक ना। Summer ploughing to expose pupa. दूसरा क्या है कि हम क्या करेंगे कि जो गर्मी के मौसम में, गर्मी के मौसम में जुताई करेंगे। जैसे दो पेड़ हैं उनके बीच में क्या करेंगे, टिलेज ऑपरेशन कर देंगे, उससे डबल फायदे होते हैं। पहला तो क्या है कि वीड खत्म हो जाता है, दूसरा अल्टरनेट होस्ट खत्म हो जाते हैं, तीसरा क्या है कि जो प्यूपा है, हमने बताया था तीसरी स्टेज क्या होती है, प्यूपा। तो जो कंप्लीट लाइफ साइकिल में जो इसका प्यूपा है, जो जमीन पे पड़ा हुआ प्यूपा है, वो क्या होगा, खत्म हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरह भी कंट्रोल कर सकते हैं। अगला क्या है, मिथाइल यूजेनॉल लियो ट्रैप, 25 ट्रैप का यूज करेंगे प्रति हेक्टेयर, ठीक। To monitor and kill adult of fruit fly, male को खत्म करेंगे। ये जो मिथाइल यूजेनॉल है ये क्या करता है कि जो मेल फ्रूट फ्लाई है उसको क्या करेगा, अट्रैक्ट करेगा। और जब ये अट्रैक्ट करेगा तो वहां पर क्या है कि सभी जब मेल खत्म हो जाएँगे तो फीमेल एग लेइंग नहीं कर पाएगी, ठीक। फल मक्खियों के वैक्सों की निगरानी और उन्हें मारने के लिए मिथाइल यूजेनॉल लेयर ट्रैप 25 ट्रैप प्रति हेक्टेयर का उपयोग करेंगे। कितने ट्रैप का उपयोग करेंगे, 25 ट्रैप लगाएँगे। अगला क्या है, इंसेक्टिसाइड। वो कौन से इंसेक्टिसाइड हैं जिनसे अगर जो लग भी गया है फ्रूट फ्लाई और मैनेज नहीं कर पा रहे हैं, जब लग रहा है कि नहीं अब किससे होगा मैनेज, इंसेक्टिसाइड, तो, तो ऐसे इंसेक्टिसाइड जो सही हैं, मान्य हैं, उनका क्या है, ट्राइजाफॉस। सबसे पहला कौन सा है, ट्राइजाफॉस, फिर डाइक्लोरोवास, क्विनालफॉस और प्रोफेनोफॉस आदि। आप मार्केट में जाएँगे और उनसे ये जो इंसेक्टिसाइड है इनसे आप फ्रूट फ्लाई का मैनेजमेंट कर सकते हैं। नेक्स्ट, अगला कौन सा है, गुआवा टी मॉस्किटो बग। ये इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं।
कभी ना कभी क्वेश्चन इससे पूछा गया, टी मॉस्किटो बग या काजी बग। और इसका सामान्य नाम जो है मच्छर बग, क्योंकि मॉस्किटो मीन्स क्या होता है, मच्छर होता है, ठीक ना, काजी बग। कुछ इस तरीके का दिखाई देखा, ये देखिए, ठीक है। अब देखो साइंटिफिक नेम हेलो, क्या नाम है इसका, हेलो से याद रखेंगे कि मॉस्किटो बग है, मच्छर बग है, तो हम हेलो करेंगे उससे। तो हेलोप्लिटिस एंटोनी, ठीक ना, एंटोनी भाई को क्या करेंगे हम, हेलो करेंगे। तो हेलोप्लिटिस एंटोनी मिरीडी फैमिली है इसकी, जो कुल है उसका क्या है, मिरीडी है। और बग है तो हेमीप्टेरा ऑर्डर हो जाएगा। और डैमेजिंग स्टेज क्या हो जाएगी इसकी, निम्फ एंड एडल्ट हो जाएगी। देखो हमने बताया था फ्रूट फ्लाई में क्या होगा, मैगट थी उसकी डैमेजिंग स्टेज लार्वा, और इसमें क्या हो जाएगी, निम्फ। अब आप कहेंगे सर उसमें तो निम्फ दिखाई नहीं गया दिया था, तो निम्फ होता है वो इनकम्प्लीट लाइफ साइकिल में बग आता है। हेमीप्टेरा ऑर्डर किसमें आता है, इनकम्प्लीट में आता है। तो इसमें इनकम्प्लीट, वो कंप्लीट था, ये इनकम्प्लीट है, तो हम क्या करेंगे, अभी हम बता रहे हैं आपको क्या करना क्या है कि इसने एग दिया, क्या दिया, एग, जो इनकम्प्लीट है। एग से क्या निकला, निम्फ। क्या निकला, निम्फ, ठीक। और निम्फ से क्या बन गया, एडल्ट। तो इसमें कितनी स्टेज हो गई, तीन। कौन कौन सी, एग, निम्फ और एडल्ट। तो ये है निम्फ आपका, ठीक ना। अब देखिए इसमें कौन सी स्टेज गायब है, प्यूपा स्टेज गायब है। तो जो निम्फ है वो इसकी तरह दिखता है, एडल्ट की तरह दिखता है, बस साइज का फर्क होता है। किसका फर्क होता है, साइज का फर्क होता है। इसमें प्यूपल स्टेज नहीं होती है, लार्वा की जगह क्या होता है, इसमें निम्फ होता है। तो इसीलिए जो है निम्फ और एडल्ट स्टेज इसकी जो है वो डैमेजिंग स्टेज है। डैमेज सिम्टम क्या है, ये इंपॉर्टेंट है। आप सभी लोगों ने जो फल देखे होंगे ज्यादातर इस तरीके के ये फल दिखाई देते हैं जिसमें कार की आउटग्रोथ हो जाती है। वो कैसे हैं, उनमें कौन हानि पहुंचा रहा है, तो आप समझ जाइए कि मॉस्किटो बग। कौन पहुंचा रहा हानि, मॉस्किटो बग। तो corky outgrowth of scab formation कैसा हो जाता है, ये देखिए क्या हो रहा है इसमें, scab formation is formed on fruit and under the heavy damage case fruit dropping is often noticed.
क्या हो जाएगा कि जैसे ही देखेंगे कि सीवियर केस हो गया है, है ना, अनकंट्रोल है, तो उस समय क्या हो जाएगा कि ये गिरने लगेंगे फल। और इसमें स्कैब का फॉर्मेशन और जो है वो कहाँ होता है, पहले तो पत्तियों में भी हो जाता है, पत्तियों से फ्रूट में देखो इस तरीके के फल आपने देखे होंगे मार्केट में या ऑर्चर्ड में, बगीचे में कहीं ना कहीं पौधे पर किसी ना किसी जगह पर जरूर देखे होंगे। फल पर कार्की आउटग्रोथ या स्कैब बनना, पपड़ी बनना और भारी क्षति के मामले पर अक्सर फलों को गिरना देखा जाता है। तो ये है इसका डैमेज सिम्टम। अगला क्या है, मैनेजमेंट। अब आप जान चुके कि डैमेज सिम्टम समझ गए कि नहीं, इसमें जो है मॉस्किटो बग लगा हुआ है, तो आप इसका मैनेजमेंट कैसे करेंगे। Collect and destroy fallen and infected fruit. क्या करेंगे, उनको हटा देंगे, ठीक। फ्रूट और टहनी जो भी है आपकी, पत्ते जो भी हैं, उनको क्या करेंगे हम, पौधे से अलग कर देंगे। Control weed to destroy alternative host. क्या करेंगे कि अल्टरनेटिव जो होस्ट होते हैं आपके, जैसे कि कोई वीड है, अब ये जो मॉस्किटो बग है पता चला कि वो अमरूद में तो लगता ही है, लेकिन अमरूद ना हो मिलने पर वो क्या करेगा कि कोई ऐसी घास या जो भी पौधा होगा उसमें हानि पहुंचाएगा जाके, तो उसको क्या करेंगे वहां से हटा देंगे। तो वो हटाया कैसे जाता है कि टिलेज ऑपरेशन करेंगे आप, है ना, या तो सिकल हसिया से काट के आप निकाल देंगे। तो इस तरह। और एक मैनेजमेंट है कि आप ये कर सकते हैं कि बैगिंग कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, बैगिंग। जैसे छोटा फल होगा तो उस टाइम पर बैगिंग, बैग लगा देंगे उसमें, फ्रूट के बंद कर देंगे उसको, ठीक ना, पैक कर देंगे। इंसेक्टिसाइड कौन सा, क्लोथियाडीन, थाइक्लोरप्राइड और बाइफेंथ्रीन, ये इंसेक्टिसाइड हैं जिनका यूज करके आप मॉस्किटो बग को कंट्रोल कर सकते हैं, मैनेजमेंट कर सकते हैं। अगला देखो फ्रूट बोरर। देखो ये ध्यान रखना कि फ्रूट फ्लाई अलग था, वो फ्लाई था, और ये क्या है, फ्रूट बोरर है, ठीक ना। और ये आपके सामने बना भी है, देखो एकदम येलो कलर का है ये। जब इस तरीके का इंसेक्ट दिख जाए तो समझ जाओ फ्रूट बोरर है। तो जो फ्रूट फ्लाई है, मैंने बताया था कि वो कब हानि पहुंचाती है, जब राइप फ्रूट होता है, पका हुआ हल्का फ्रूट होता है, तभी तो वो अपना ओविपोजिटर इंजेक्ट करा पाएगी फ्रूट में ना। लेकिन ये जो फ्रूट बोरर होता है, ये इमेच्योर फ्रूट हो तब भी क्या करेगा, हानि पहुंचाएगा। तो इसका साइंटिफिक नेम पहले हम ध्यान रखेंगे, क्या है? कोनोगैंथस पंक्टिफेरलिस, ये इसका साइंटिफिक नेम है। फैमिली क्या है? पायरोस्टिडी फैमिली है। अब बोरर है तो किसमें आ जाएगा? लेपिडोप्टेरा में। किसमें आ गया? लेपिडोप्टेरा में। और डैमेजिंग स्टेज क्या हो जाएगी? कैटरपिलर। मैंने पहले ही आपको बताया था कि कैटरपिलर क्या है। कंप्लीट लाइफ साइकिल में लार्वा, जो लार्वल स्टेज है भाई, उसका जो बच्चा ही होगा वही तो हानि पहुंचाएगा ना। तो लार्वा जो इसका कैटरपिलर है वो हानि पहुंचाएगा। डैमेज सिम्टम, क्षति का लक्षण, ये आप देखिए। Making the fruit hollow from inside, क्या हो जाएगा? अंदर से खोखला हो जाएगा। अब भाई जो इसका कैटरपिलर है ये देखिए अंदर घुस गया, अंदर घुस जाने के बाद में ये पूरा इसने कंटेंट को अंदर का खा लिया। अब जब खा लिया तो वहां पर क्या हो जाएगा? कोई भी चीज है अंदर घुस के तुम उसको खा रहे हो तो अंदर से खोखला ही हो जाएगा ना। तो ये होता है। Bore holes on the fruit are the damaging symptoms observed in orchard. फलों में छेद हो जाना, यहां पर क्या दिखाई देगा? अगर जो आपको होगा तो इस तरीके का यहां पर कोई एक छेद दिखाई देगा। ये सिम्टम, ये ध्यान रखना कि किसका है, फ्रूट बोरर का है। ठीक, मैनेजमेंट क्या है इसका प्रबंध? Collect and destroy damage fruit. सही है कि क्या करेंगे कि जो डैमेज फ्रूट है उनको डिस्ट्रॉय कर देंगे। कहां कर देंगे? जमीन में गाड़ के, ठीक ना। Collect and destroy damage fruit. और क्लीन कल्टीवेशन, कल्टीवेशन कैसा होना चाहिए? क्लीन। कोई भी खरपतवार और अन्य चीजें, स्ट्रा, जो भी आपका वीड है, कुछ भी नहीं होना चाहिए, एकदम क्लीन होना चाहिए। Use light trap, light trap जो ये फ्रूट बोरर है, ठीक ना, जो फ्रूट बोरर है वो क्या है, तितली लाइट के प्रति अट्रैक्टिव है। जैसे ही लाइट देखेगा क्या करेगा, वहां पर पहुंच जाएगा। तो वहां पर जब पहुंचेगा तो हम वहां पर इसका मैनेजमेंट कर सकते हैं। और कीटनाशक मैलाथियान का प्रयोग करते हैं। ये देखिए ये क्या है, लाइट ट्रैप है, ठीक है, ये मैलाथियान है। अगला क्या है, बार्क ईटिंग कैटरपिलर, ये भी इंपॉर्टेंट है, इसको तो सब लोग ने देखा भी होगा। बार्क ईटिंग कैटरपिलर, छाल खाने वाली इल्ली, ठीक ना। ये कुछ इस तरीके का इसका एडल्ट दिखाई देता है और कैटरपिलर ये है, इल्ली है तो इसकी डैमेजिंग स्टेज क्या हो जाएगी, कैटरपिलर हो जाएगी, ठीक ना। ये आप ध्यान रखना।
तो बार्क ईटिंग कैटरपिलर है तो हानि कहां पर पहुंचाएगा ये? ये तब हानि पहुंचाएगा जो पेड़ की छाल होती है, ठीक ना। जैसे एक स्टेम है, पेड़ है, तो उसमें छाल लगी होती है ना, उसकी जो बार्क होती है, ये उसको खाता है अंदर से और उसी में गैलरी बनाता है। जब भी आप कोई सूखा पेड़ देखेंगे और उसकी छाल को हटाएंगे ऐसे करके, तो देखना कि किसी किसी पेड़ में क्या होता है, बहुत सारी गैलरी बनी होती है और अंदर कूड़ा टाइप का होता है। तो वो समझ जाना कि वहां पर कौन डैमेज कर रहा, कौन सा कीड़ा है, बार्क ईटिंग कैटरपिलर, ठीक है। ये इसकी पहचान है। चलो आगे बता रहे हैं अभी, पहले देख लो साइंटिफिक नेम इसका क्या है। अब ये अंदर खाता है, ठीक ना दोस्तों, ये याद रखना, ये कहाँ खाता, अंदर खाता, तो इंडारबेला टेट्रानोइस, ठीक ना। इसका ये साइंटिफिक नेम है। फैमिली इसकी क्या है, मेटारमिलिडी फैमिली है। और कुल कैसा है इसका जो ऑर्डर है वो लेपिडोप्टेरा, और डैमेजिंग स्टेज लेपिडोप्टेरा है, तो कैटरपिलर क्या हो जाएगी, कैटरपिलर। मैंने पहले ही कहा था कि जितनी भी कंप्लीट लाइफ साइकिल है, अगर जो लेपिडोप्टेरा है तो उसका लार्वा क्या कहलाएगा, कैटरपिलर, डिप्टेरा का मैगट, और कोलियोप्टेरा का लार्वा कहलाएगा ग्रब, ठीक है। डैमेज सिम्टम ये आप देख लीजिए, डैमेज सिम्टम, ठीक। The presence of galleries made out of silk, ये देखिए हमने बताया था कि गैलरी ऐसे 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 करके प्रेजेंट होती हैं। आप छाल को निकालेंगे, बार्क को निकालेंगे तब गैलरी मिलेंगी। And frass loosely plastered on the trunk, मतलब जो उसकी छाल होगी वो क्या होगी, लूजली मतलब बहुत ही कम, हल्के से ऐसे करेंगे तो वो निकल जाएगी। पहले क्या होती है छाल, जो पेड़ से बहुत टाइट चपकी होती है ना, लेकिन जैसे कीड़ा उसमें हानि पहुंचाएगा, अंदर अंदर खाएगा, गैलरी बनाएगा, तब क्या हो गया, ढीली हो जाएगी छाल, ठीक। Main branch specially near the fork, जो मेन ब्रांच होती है उसके नियर the fork मतलब जहां से दूसरी ब्रांच गई होती है, ठीक। ये देखिए, तना या मुख्य शाखाओं पर विशेष रूप से कांटे के पास, कांटे मतलब इस तरीके का ये मेन ब्रांच जा रही है और यहीं से एक साइड ब्रांच गई है, वहां पर ज्यादा ये हानि पहुंचाता है। के पास रेशम और कीट कचरा से बनी दीर्घाओं की उपस्थिति, जो रेशम और क्या बताया कीट कचरा, कचरा जो है मतलब ऐसे ऐसे लूज जो फ्रस है, ये देखिए आप, ऐसा ऐसा लगा होता है, आप लोगों ने देखा होगा कहीं ना कहीं, ठीक ना। ज्यादातर गांव में तुमको ये सिम्टम देखने को मिल जाएंगे, ठीक ना, किसी भी ऑर्चर्ड में जाएंगे तो।
मैनेजमेंट प्रबंध कैसे करेंगे, तो सिंपल है, remove and destroy dead and severe affect branch of the tree. जो ब्रांचेज हैं उसकी, ठीक ना, जो सीवियर अफेक्ट हो गई या डेड हो चुकी हैं, अब जैसे कि वहाँ पर गैलरी बना दी तो उसका बार्क तो निकल गया, तो भोजन प्लांट को पहुँच ही नहीं रहा, धीरे धीरे क्या हो जाएगा, सूख जाएगा वो टहनी, तो उसको क्या करेंगे, वहीं से हटा देंगे, कट कर देंगे, ठीक है। रिमूव अल्टरनेट होस्ट, ये भी हमने पहले बताया था कि अल्टरनेट होस्ट जो हैं, जो वैकल्पिक होस्ट को हम हटा देंगे, ठीक ना, वहाँ पर नहीं रखेंगे, क्लीन रखेंगे। अब देखिए ये इंपॉर्टेंट है, और कैसे मैनेजमेंट कर सकते हैं। Swab coal tar kerosene at their one ratio two और कार्बाइल, जो इंसेक्टिसाइड है, आप ध्यान रखना, ठीक ना, कार्बाइल 50 वेटेबल पाउडर 200 gram litre of water on the basal portion of the trunk up to 3 feet height. जो कार्बाइल है या कार्बाइल से रिलेटेड क्या है कि जो और अन्य भी इंसेक्टिसाइड हैं, ठीक ना, कार्बाइल तो मुझे लगता है बैन भी हो चुका है, ठीक है। तो उससे क्या है कि जो बेसल पोर्शन है वहाँ पर ये जो पोर्शन है, ठीक ना, यहाँ पर क्या करेंगे, 3 फीट की हाइट पर उसको हम लगा देंगे, ठीक ना, छिड़काव कर देंगे, जिससे क्या हो गया, मैनेजमेंट हो जाएगा। अगला क्या है, मिलीबग, ये भी इंपॉर्टेंट है और ये सब लोगों ने देखा भी होगा। ये सारे इंसेक्ट जो है आइडेंटिफाई कर सकते हैं आप, आपको बस मालूम नहीं कि कौन सा कीड़ा किस तरीके से हानि पहुँचा रहा है या इसका हम प्रबंध कैसे करेंगे, ठीक ना, वही चीज हम बता रहे हैं आपको, ठीक। तो इसका कॉमन नेम क्या है, मिलीबग। अब ये देखिए आप मिलीबग, व्हाइट व्हाइट से बहुत सारे देखना लगे रहते हैं पौधों में, कहीं ना कहीं देखा होगा, पपाया में, गुआवा में, अमरूद में, कहीं ना कहीं मैंगो में, हर जगह मिलेगा ये। साइंटिफिक नेम आप इसका क्या है, फेरेसिया वर्गाटा, ये पूछा जाता है। देखो मिलीबग सब में लगता है ना, मैंगो में अलग लगता है मिलीबग, इसमें अलग लगता है, गुआवा में, पपाया में अलग लगता है। तो जितनी भी क्रॉप है सब में मिलीबग अलग अलग लगता है, इसीलिए उनका साइंटिफिक नेम पूछा जाता है। तो इसका नाम क्या है, फेरेसिया वर्गाटा। स्यूडोकोसिडी फैमिली है और मिलीबग किसमें आता है, हेमीप्टेरा ऑर्डर में आता है, ठीक ना। डैमेजिंग स्टेज तो हेमीप्टेरा निम्फ एंड एडल्ट, ये चीज आप ध्यान रखेंगे।
डैमेज सिम्टम कैसे पहचान करेंगे आप इसकी? Crinkling and yellowing of leaves is observed due to sucking of sap by nymph and adult. तो क्या होगा, क्रिंकिंग मतलब क्या होगा, सुकड़ना, ठीक ना, एंड येलोइंग पीली पड़ जाना। तो जहां पर ये डैमेज करेगा वो पत्तियां क्या होंगी, सुकड़ जाएंगी और पीली पड़ जाएंगी। ये देखिए बहुत सारा देखो लगा हुआ मिलीबग इसमें, है ना, ये अमरूद का पौधा है इसी में लगा हुआ। फिर आगे क्या है, that resulting in rotting of berries. Nymph और वयस्क द्वारा रस चूसने के कारण पत्तियों में झुर्रीदार पीलापन देखा जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप फल सड़ जाते हैं। क्या होते हैं, सड़ जाते हैं। ये तो अभी पत्ती में लगा हुआ, लेकिन जैसे ही इसमें अमरूद आएंगे तो ये क्या होगा, फल में फ्रूट को भी डैमेज करेगा। तो ये हमारे थे कुछ इंसेक्ट जो मेजर इंसेक्ट थे, अमरूद में हानि पहुंचाते थे। मैंने उनके बारे में आपको जानकारी दे दी है और मिलते हैं हम आपको नेक्स्ट लेक्चर में।